नमस्कार, मैं archana pathak VIHANS SERIES कहानियों की दुनिया में आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ। आज मैं कवि सरदार भगत सिंह विहंस जी की बहुत ही सुंदर कहानी maa rona mat लेकर उपस्थित हुई हूँ। यह कहानी प्रेरणास्पद है और विकलांग बच्चे के ऊपर आधारित है। मुझे आशा है कि यह कहानी आप सभी को अवश्य पसंद आएगी। आप सभी से अनुरोध है कि आप VIHANS SERIES चैनल को अवश्य Subscribe करें। तो लीजिए सुनिए कहानी maa rona mat. कनकपुर शहर के मोहल्ले हरिपुर में श्री राम नरेश जी अपनी पत्नी सुनीता और दो लड़कियां सरिता और मुक्ता के साथ रहते थे। सरिता की उम्र आठ वर्ष और मुक्ता की उम्र छः वर्ष थी। दोनों ने पढ़ाई के लिए प्राथमिक शाला में जाना शुरू कर दिया था। राम नरेश की मुख्य बाजार में मनिहारी सामान की दुकान थी। आर्थिक स्थिति मध्यम थी, न तो अनाप शनाप खर्च था, न ही कोई व्यसन था। सुबह शाम प्रभु भजन कर समय से दुकान खोलना बढ़ाना उनकी दिनचर्या थी। कभी सामान लेने जाना होता तो सुनीता आकर मदद कर देती थी। वैसे भी बच्चों के स्कूल जाने के बाद दोपहर का खाना लेकर सुनीता दुकान आ जाती थी और आपस में बात करते करते समय भी व्यतीत हो जाता था। दोनों की चर्चा का विषय अधिकतर यही रहता था कि भगवान एक लड़का दे दे तो सारे दुख दूर हो जाएं। वैसे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। पारिवारिक बंटवारे के समय ही अच्छा मकान और दुकान व कुछ जमीन उन्हें मिली थी, जिसकी अब अत्यधिक कीमत थी। राम नरेश के ससुराल वालों की आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी थी। हमेशा सुनीता की माँ सबकी आंख बचाकर उसको कुछ न कुछ भिजवाती रहती थी। सुनीता उसकी इकलौती बेटी थी, वो भी तीन लड़कों के बाद हुई थी। राम नरेश जी व सुनीता लगभग रोज ही मंदिर जाते, पूजा पाठ करते। प्रभु की जब इच्छा होती है तो मनुष्य की मनोकामना पूरी हो जाती है। मुक्ता के जन्म के लगभग छः वर्ष बाद उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है, लेकिन कुदरत के अद्भुत खेल कौन समझ सकता है। डॉक्टर द्वारा यह बताया जाता है कि आपका पुत्र दिव्यांग है और चल फिर नहीं पाएगा। यह सुनकर सुनीता एकदम अचेतावस्था में चली जाती है। बड़ी मुश्किल से उसे होश में लाया जाता है। राम नरेश जी की पत्नी की हालत देखकर और इस सदमे को बर्दाश्त कर अपने आप को संयत रखते हैं और कहते हैं कि चिकित्सा विज्ञान ने अब बहुत उन्नति कर ली है। मुझे पूरा विश्वास है कि हमारा पुत्र ठीक हो जाएगा, तुम चिंता न करो सुनीता।
अक्सर देखा जाता है कि किसी प्रकार की किसी बच्चे में कमजोरी होती है तो माँ-बाप का पूरा ध्यान उसकी तरफ रहता है और उसके प्रति संवेदनशील रहते हैं और उसका पूरा ध्यान रखा जाता है। घर में नया सदस्य आने पर एक अद्भुत प्रकार की खुशी आ जाती है। अब सरिता और मुक्ता भी घर के कामों में हाथ बटाने लग जाती हैं। सुनीता जब बच्चे की आंखों की ओर देखती तो उसकी बड़ी-बड़ी आंखों में एक विलक्षण चमक दिखाई देती और वह प्रभु से हमेशा प्रार्थना करती, मेरे लाल को जीवन में कभी कष्ट मत देना, उसे ठीक रखना प्रभु। बच्चे के नामकरण समारोह में राम नरेश जी एक बहुत बड़ा आयोजन करते हैं, जिसमें उनके ससुराल पक्ष वाले भी आते हैं। शहर के परिचित और रिश्तेदारों की उपस्थिति में लड़के का नाम सुधांशु रखा जाता है। सुनीता की माँ की तरफ से बहुत अधिक उपहार और नगद राशि दी जाती है। बचपन से ही सुधांशु शांत प्रकृति का था। शायद ही कभी उसकी किसी ने रोने की आवाज़ सुनी हो। प्रबल इच्छा शक्ति से सुधांशु अपने दैनिक कार्य निपटा लेता था। यह घर के लिए शुभ संकेत था। समय बड़ी तेजी से हमारे जीवन में आकर किस दिशा में विलीन हो जाता है पता ही नहीं चलता है। सुधांशु की उम्र 10 साल की हो गई थी। वह कक्षा 4 सबसे अधिक अंकों से पास कर चुका था। सहपाठी और दोस्त हमेशा उसे चिढ़ाया करते थे। दोस्त तो यहाँ तक कह देते थे, भले पढ़ लिख कर कुछ भी बन जाए, लेकिन कोई लड़की उससे शादी नहीं करेगी। उनकी यह बात उसे अंदर तक कचोटती, लेकिन मामा की कही बात याद आ जाती, बेटा मेहनत करना, मेहनत से तो आकाश झुक जाते हैं। जैसे ही यह बात उसे स्मरण होती तो वह बाल सुलभ विचारों में खो जाता कि आकाश तो बहुत बड़ा है, लड़की छोटी होती है, मेहनत करूंगा तो जरूर झुक जाएगी, शादी कर लेगी। प्रायः यह देखा गया है कि अगर शरीर का कोई एक अंग कमजोर हो तो दूसरे अंगों में सामान्य से अधिक कार्य करने की क्षमता आ जाती है। उसे दिव्य शक्ति भी कहते हैं। शायद इसीलिए दिव्यांग शब्द का इस्तेमाल हो रहा है।
माँ बाप का प्रोत्साहन, बच्चों का प्यार, पड़ोसियों और सहपाठियों का उसकी चाल पर कसा जाने वाला व्यंग्य और पीठ पीछे की जाने वाली उस पर हँसी ठिठोली सब उसे महसूस हो रही थी। रह रहकर मामा की कही आसमान वाली बात उसे याद आती। पूरी परिस्थितियाँ सुधांशु में असीम ऊर्जा का संचार कर रही थी। अद्भुत मानसिक शक्ति और याददाश्त उसमें विकसित हो चुकी थी। वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रथम आना, कक्षा में सर्वोच्च अंक प्राप्त कर पास होना उसके अंदर अत्यधिक उत्साह भर रहा था। उसके दिमाग से पैरों की कमजोरी वाली बात निकल चुकी थी, क्योंकि जब मस्तिष्क एक तरफ बहुत ज़्यादा सोचने लगता है तो दूसरी बातों की तरफ उसका ध्यान ही नहीं जाता। समय बीतता जाता है। सुधांशु दसवीं कक्षा में पहुँच जाता है। बोर्ड की परीक्षा की तिथि नज़दीक आ चुकी थी। सुधांशु दिन रात अथक परिश्रम कर रहा था। इस बार सर्वाधिक अंक राज्य में आए यह सोचकर पूरा परिवार उसका उत्साह बढ़ा रहा था। जब मनुष्य किसी विषय पर अत्यधिक श्रम करता है तो उसमें गजब का आत्मविश्वास आ जाता है। इसी आत्मविश्वास और उत्साह से सुधांशु बहुत अच्छे ढंग से अपनी परीक्षा देता है। ग्रीष्मकालीन अवकाश हो चुके थे। सुनीता की माँ खबर भिजवाती है, बेटी कई सालों से तुम गांव नहीं आई, राम नरेश जी और बच्चों सहित कुछ दिनों के लिए आ जाओ। सुनीता हाँ कह देती है और अगले हफ्ते आने के लिए कहती है। राम नरेश जी की ससुराल कनकपुर से लगभग 100 किलोमीटर दूरी पर थी। पहली बार पूरे परिवार को लेकर सुनीता अपने मायके जा रही थी। सभी में गजब का उत्साह था कि नानी के घर जा रहे हैं। हर प्रकार की तैयारी की जा रही थी। वहां जाकर किसी प्रकार की परेशानी न हो, पूरा ध्यान रखा जा रहा था। राम नरेश जी भी कई सालों बाद अपने बाल काले करवा रहे थे और नए कपड़े सिलवा रहे थे। सरिता अपनी पढ़ाई पूरी कर चुकी थी। मुक्ता का अंतिम वर्ष था। दोनों ही गृह कार्यों में निपुण और मितभाषी थी। परिवार के सदस्यों का प्रभाव बच्चों के ऊपर जरूर पड़ता है। सुनीता व मुक्ता के बारे में जो भी पूछता, सभी दोनों बहनों की तारीफ करते। सभी को लेकर सुनीता का अपने मायके जाने का असली मकसद यह भी था कि दोनों लड़कियां शादी लायक हो चुकी थीं।
सुनीता के मायके में संयुक्त परिवार था। उसके तीनों भाई, उनके परिवार व माता-पिता सभी का खाना एक जगह बनता था। व्यापार से या खेती बाड़ी से जो भी कमाई होती, सब सुनीता के पिताजी को दे देते थे। वो आवश्यकता अनुसार खर्च करते। सुनीता की माँ कई बार बोल चुकी थी, सरिता मुक्ता की शादी उसके मामा लोग करेंगे। सुनीता के पिताजी की विवेकपूर्ण ढंग से परिवार चला रहे थे। परिवार का कोई भी सदस्य असंतुष्ट नहीं था। यह आज के युग में उनकी बहुत बड़ी उपलब्धि थी। वैसे भी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी थी। मामा लोग भी कह रहे हैं कि सरिता और मुक्ता की शादी हम लोग करेंगे। बहुत लंबे अंतराल के बाद राम नरेश जी ससुराल आ रहे थे। सुनीता की माँ उनके आवभगत में कोई कसर छोड़ना नहीं चाहती थी। हर तरफ से नेक स्वभाव, अच्छे चाल चलन वाला उनका दामाद था। ये उन्हें सुनीता द्वारा और सभी परिचितों द्वारा भी बताया जाता था। उन्हें भी महसूस होता था। रास्ते में सुधांशु को किसी प्रकार की परेशानी न हो, किराए का वाहन लेकर नियत तिथि व समय पर सुनीता परिवार सहित मायके पहुंच जाती है। बड़ों को देखकर बच्चे बच्चों को देखकर बहुत खुश होते हैं। घर के छोटे बच्चे अपने अपने खिलौने लाकर सबको दिखाने लगते हैं। सुधांशु की स्थिति देखकर उसके नाना नानी व मामा लोग व्यथित होते और बच्चे लोग जोर से बोलने लगते हैं, देखो भैया कैसे चल रहे हैं। सुधांशु की स्थिति पर उसकी तीनों मामी एक दूसरे की ओर देखकर मुश्किल से अपने मनोभावों और हंसी को रोक पाती हैं, लेकिन उनके चेहरे से सुधांशु को महसूस हो जाता है उसकी इस स्थिति से उन्हें कोई मतलब नहीं था और न ही कोई हार्दिक पीड़ा थी। एक व्यक्त न कर सकने वाली खुशी जरूर थी। एक दो दिन में सभी बच्चे आपस में घुल मिल जाते हैं। सुधांशु कई प्रकार की कहानियाँ, चुटकुले उन्हें सुनाता है। सुनीता की माँ राम नरेश और बच्चों की सेवा में कोई कसर नहीं छोड़ती है। लगभग हर प्रकार के मेवे, फल, मिठाइयाँ भरपूर मात्रा में लाकर रख देते हैं और घर में कई प्रकार के पकवान बनाए जाते हैं। सुनीता के पिताजी व भाई सभी राम नरेश जी का अत्यधिक सम्मान करते हैं। सुधांशु की तीनों मामी भी दिखावटी रूप से भाग दौड़कर व्यवस्था संभाल रही थी। सुधांशु को गांव नाना नानी के यहाँ आकर बहुत खुशी हो रही थी। घर के पास लगा गुलमोहर का पेड़, उस पर लगे लाल लाल फूल और खुला नीला आकाश।
तैरते छोटे छोटे सफ़ेद बादल अनायास ही उसका मन मोह रहे थे। घर के पीछे ही उसके नाना के दूर दूर तक फैले खेत थे, जिनमें पीली चादर ओढ़े सरसों, गेहूं और चना मटर के खेत अपनी अपनी छटा बिखेर रहे थे। सुबह उठते ही सूर्य भगवान के दर्शन हो जाते थे और दूर दूर तक फैले पेड़ पौधे, खेत, तरह तरह के फल फूल, पशु पक्षियों की मोहक ध्वनियाँ उसे एक अलौकिक आनंद से भर देती थी। शाम का नज़ारा तो और भी खूबसूरत होता था। पहाड़ों की ओट में जाता सूरज, उसकी रोशनी में सफ़ेद रंग से पीले रंग में, फिर सिंदूरी रंग में नहाया आकाश रात की कालिमा में धीरे धीरे परिवर्तित हो जाता था। सिंदूरी किरणों के बाद खूबसूरत वातावरण में जंगल से गांव की ओर आते मवेशी और उनके गले की बजती घंटियां तथा आकाश में तेजी से अपने नीड़ों की ओर जाते परिंदे और पेड़ों पर बैठे परिंदों की मधुर आवाज़ें उसका मन मोह लेती थी। सुधांशु को महसूस हो रहा था ये सब खूबसूरत नज़ारे शहर में दुर्लभ हैं। रात को चलती शीतल और सुगंधित हवा, चांद तारों से भरा आकाश, चांद का बादलों की ओर से निकलना छिपना उसे किसी जादू सा लगता था। घर के आंगन में ही सभी लोग सोते थे, आपस में बातें करते कब नींद आती और सुबह होती सुधांशु को पता ही नहीं चलता था। एक सप्ताह कैसे बीत गया पता नहीं चला। सुनीता की माँ ने सभी के सामने यह स्पष्ट कर दिया था कि सरिता और मुक्ता की शादी उसके मामा लोग करेंगे। राम नरेश जी वापस घर जाने के लिए कहते हैं। उन्हें कुछ दिनों के लिए और रुकने के लिए कहा जाता है, लेकिन सुनीता कहती है घर और दुकान दोनों बंद है, हमें जाने दीजिए माँ, समय ठीक नहीं है। बहुत उपहार, ढेरों आशीर्वाद लेकर दूसरे दिन राम नरेश जी परिवार सहित शहर की ओर चल देते हैं। रास्ते भर नाना नानी के यहाँ बिताए दिनों की याद करते रहे। शहर कब पहुँच गए पता ही नहीं चला और घर आकर सभी लोग अपने अपने कामों में व्यस्त हो जाते हैं। सरिता और मुक्ता की शादी के लिए सुनीता की माँ अत्यधिक प्रयास कर एक साल के अंदर धूमधाम से अच्छे घरों में करवा देती है। उसका विचार था कि अब मेरा कोई ठिकाना नहीं है, कब बुलावा आ जाए और मेरे न रहने पर पता नहीं कैसी परिस्थितियां निर्मित हो जाए। अब घर में राम नरेश जी, सुनीता और सुधांशु रह जाते हैं। दोनों बेटियों की विदाई कर अचानक रात का खाना खाकर सुनीता जोर जोर से रोने लगती है।
राम नरेश जी नम आँखों से सुनीता को चुप कराते हैं और सुधांशु भी माँ के साथ रोने लगता है, लेकिन अचानक वह भी माँ को चुप कराने लग जाता है। एक प्रबल आत्मविश्वास के साथ माँ बाप की ओर देखता है। राम नरेश और सुनीता को एक अद्भुत चमक सुधांशु के चेहरे पर महसूस होती है कि जैसे वह कह रहा हो, मेरे होते आपको कभी भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और आज के बाद माँ कभी रोना मत। इस घटना के बाद घर में परिवर्तन आ जाता है। सुधांशु माँ बाप के हर कामों में हाथ बटाने लगता है और बहुत मनोयोग से पढ़ाई करता है और माँ बाप को तरह तरह की बात बनाकर, चुटकुले सुनाकर खुश रखने की कोशिश करता है। उसके बड़े मामा द्वारा उसे ढेर सारी प्रेरणादायक और कहानी की पुस्तकें दी गई थी। जब भी समय मिलता वह उन्हें जरूर पढ़ता और देश संसार के सारे समाचारों को पढ़ता, सुनता और देखता। माँ की रुदन की घटना ने उसे अंदर तक झकझोर दिया था। वो अपनी मेहनत और योग्यता से इस प्रकार घर की स्थिति लाना चाहता था कि उसकी माँ का इस प्रकार का रुदन फिर कभी न हो। उसे लग रहा था मेरी शारीरिक स्थिति के कारण माँ इस प्रकार से रोई है। आंतरिक प्रेरणा से हर दिन सुधांशु की योग्यता बढ़ रही थी। भाषण कला में पूरे संभाग में प्रसिद्ध हो गया था। असफलता के तो विचार ही उसके मन में नहीं आते थे। स्नातकोत्तर तक की शिक्षा से अच्छे अंकों से पास कर वह प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेने लग गया था। कुछ समय के अंदर ही उसका चयन भारतीय विदेश सेवा में अधिकारी के रूप में हो जाता है। अत्यधिक मान सम्मान के साथ उसे शासन द्वारा आयोजित दिव्यांगता सेमिनार में बुलाया जाता है। अपने माँ बाप को भी साथ लेकर वह सेमिनार में जाता है। उसे मुख्य वक्ता के रूप में स्टेज पर आमंत्रित किया जाता है। सुधांशु द्वारा अपने भाषण में कहा जाता है कि अगर कोई बच्चा दिव्यांग पैदा होता है तो उसमें उसका क्या कसूर है। अगर परिवार समाज से उसे अनुकूल परिस्थितियां मिलती हैं, प्रोत्साहन मिलता है, तो वो किसी पर बोझ न बनकर बल्कि सहारा देने वाला बन जाता है। अपने जीवन में घटे कुछ अंश वह बताता है कि किन परिस्थितियों से गुजरकर वह आज इस मुकाम तक पहुंचा है। बचपन के सहपाठी क्या बोला करते थे।
उसके भाषण के उपरांत उसी की एक समकक्ष अधिकारी सुधांशु के माता-पिता के पैर छू उनसे आशीर्वाद मांगती है। कहती है, मैं अपना जीवन सुधांशु के साथ गुजारना चाहती हूँ। सुधांशु के माँ-बाप आशीर्वाद देते हुए कहते हैं, बेटी जैसा तुम और सुधांशु चाहो। सेमिनार में सुधांशु के माताजी और पिताजी को भी सम्मानित किया जाता है। आज राम नरेश और सुनीता को फिर वही चमक के साथ प्रबल आत्मविश्वास अपने बेटे के चेहरे पर दिखाई दे रहा था। उन्हें महसूस हो रहा था कि सुधांशु कह रहा है, maa rona mat. धन्यवाद।